चलिए हम ड- आ, एक बार सबसे पहले पेपर डिस्कस कर लें कि हमारा जो क्वेश्चंस आता है वो कहाँ से आता है मैक्सिमम टाइम तक और किस तरीके के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, है ना, आज। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं जो हमें करके जाना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं management account. और सर management account जो है ये किस सेमेस्टर का है? दैट इज आपका ये है सेमेस्टर जो फाइव के बच्चे हैं, और किसके लिए है ये? ऑनर्स वाले बच्चों के लिए। सर ऑनर्स वाले बच्चों के लिए management account है ये। अगर देखा जाए, मैं बात करूँ तो हमारे पाँच क्वेश्चंस होते हैं जनरली। इन पाँचों क्वेश्चंस को हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सा क्वेश्चन कैसे आएगा और आपको प्रिपरेशन कैसे करना है। मैक्सिमम बच्चों का यही कुछ कंसर्न है कि भैया प्रिपरेशन बता दीजिए कैसे करना है, ठीक है। जो आपका क्वेश्चन नंबर वन है, एक question number two, question number three, question number four and question number five. Sir important part of the theory. Okay, मेरे हाथ में टेन ईयर है, इसकी पीडीएफ तो नहीं है अभी मेरे पास, आप सभी ने टेन ईयर बाय कर लिया होगा, राइट। पहले हम चैप्टर पे आ जाते हैं, किसमें से श्योर श्योर हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आएगा। जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है ना टेन ईयर में, या आप कह लो बुक के अंदर, दैट इज आपका थ्योरी चैप्टर है नेचर एंड स्कोप। आपके पंद्रह पंद्रह नंबर के पाँच क्वेश्चंस बनेंगे। जो पहला क्वेश्चन आएगा आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि आएगा आपका थ्योरी का, और इसके और में भी आपका थ्योरी रहेगा, इसके और में भी सर थ्योरी ही रहने वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा। हो सकता है आपका एक छोटा सा management account का क्वेश्चन बन जाए, यहाँ पे छोटा सा एक management account का क्वेश्चन बन सकता है। जो सेकंड क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, सेकंड क्वेश्चन ये रहेगा आपका मार्जिनल।
and absorption, इसमें से आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहले तो मैं चैप्टर क्लियर कर दूं, जिस स्टूडेंट ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ाई की, आप में से अगर किसी ने मान लो नहीं पढ़ाई करी, अब सर पढ़ने बैठे हैं, तो ये चैप्टर ऐसा चैप्टर है जो सबसे आसान चैप्टर है पूरे मैनेजमेंट अकाउंट के बुक, पूरे मैनेजमेंट, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन यहां से बनेगा आपका। इसके और में आपका थ्योरी भी हो सकता है और सेकेंडरी आपका इसी के और में आपका मे बी एक पीवीआर का क्वेश्चन छोटा सा दे दे आपको, एज अ पीवीआर का क्वेश्चन दे दे आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री बनेगा स्टैंडर्ड से। काफी बच्चों का एक है सर स्टैंडर्ड में एक दो टॉपिक पेंडिंग है, इसमें से भी क्वेश्चन कौन सा पूछा जाएगा, या तो मटेरियल वेरिएंस या फिर लेबर वेरिएंस, और में आपके इसके थ्योरी रहने वाले हैं, मतलब एक पार्ट थ्योरी और एक पार्ट आपका फिर से labour variance, material labour variance मतलब और में रहेगा ये ऐसे, एक मटेरियल वेरिएंस का आ गया, उसके ऑप्शन में आ गया लेबर वेरिएंस। ओवरहेड वेरिएंस और सेल्स वेरिएंस वो एग्जाम में पूछे ही नहीं जाते, लगभग लगभग नहीं पूछे जाते, जो पूछे जाएंगे आपके ये। इनकेस अगर आता भी है तो उसके ऑप्शन में आपको मटेरियल वेरिएंस हंड्रेड परसेंट मिलेगा या लेबर वेरिएंस, इस बात का ध्यान रखिएगा। सर जो क्वेश्चन नंबर चार बनेगा आपका वो बनेगा आपका डिसीजन मेकिंग। पांच बन जाए चार बन जाए, लेकिन बनेगा वो डिसीजन मेकिंग, और इसके और में भी रहेगा आपका डिसीजन मेकिंग, ठीक है ना, और में भी क्या रहेगा डिसीजन मेकिंग। सर एक क्वेश्चन रह गया जो कि आगे देखो नंबरिंग आगे पीछे हो सकता है। एक क्वेश्चन आपका बनेगा सर किससे, बजटरी से, और बजटरी के ऑप्शन में यानी जो भी क्वेश्चन पांचवा होगा उसके ऑप्शन में आपका थ्योरी रहेगा। थ्योरी किससे रह सकता है, रेलेवेंट कॉस्टिंग, रेलेवेंट कॉस्टिंग से। ये पूरा पूरा पेपर आपका होगा। थ्योरी के बच्चे कह रहे हैं कि सर मुझे थ्योरी का बता दीजिए, तो आप देखेंगे अगर थ्योरी के चैप्टर तो जस्ट एक नेचर एंड स्कोप है, और जो टेन ईयर में थ्योरी दे रखा है इनफ है, बहुत छोटा सा सिलेबस है, कॉन्क्रीट सा सिलेबस है ये, ठीक है। आपको यही थ्योरी करना है, बाकी आगे आपके प्रैक्टिकल चैप्टर में से ही थ्योरी बनेंगे, चाहे आपका बजटरी कंट्रोल हो चाहे कुछ भी हो। ये थ्योरी भी मैं एक काम करूंगा, आपका तीन को एग्जाम है, कल ही मैं मार्क करके डाल दूंगा थ्योरी भी, जो जो इंपॉर्टेंट थ्योरी है वो मैं मार्क करके डाल दूंगा, राइट।
अब हम श्योर श्योर प्रैक्टिकल चैप्टर की बात कर लेते हैं जिसमें से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। नंबर वन, पीवीआर में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। सर पीवीआर क्या है? Profit volume ratio. Number दो, सर पीवीआर की बात करें तो मार्जिनल ऑन एब्जॉर्प्शन में से पूछा ही पूछा जाएगा। एब्जॉर्प्शन, पीवीआर बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। नंबर तीन, सर बजटरी कंट्रोल से पूछा जाएगा। नंबर चार, सर स्टैंडर्ड से पूछा जाएगा। ये चार चैप्टर ऐसे हैं जिसमें से क्वेश्चंस पूछे जाने, कुछ भी हो जाए क्वेश्चन तो पूछेंगे वो। अब हम बात करते हैं chapter wise. Number one, sir PVR में से क्या पूछेंगे वो? एक तो एक क्वेश्चन पूछेंगे और प्लस चार्ट भी पूछ सकते हैं आपसे, ब्रेक इवन चार्ट। तो ये ऐसा चैप्टर है जिसके अंदर, और सबसे मेन चैप्टर, अगर आपने ये वाला चैप्टर समझ लिया तो बाकी के चैप्टर में आपका दिमाग चलने लगेगा। ये पूरा का पूरा आपका ऐसा है जिसके अंदर कई बार जो वीडियो में मैंने थ्योरी करवाया, क्वेश्चन करवाया है, उस क्वेश्चंस में फॉर्मूले कुछ और लगाए हैं, बुक में शायद कुछ और हो, टेन ईयर में कुछ और हो। मैंने पीवीआर के टेन ईयर के भी सारे सारे क्वेश्चंस लगभग कर दिए हैं, अलग से फोल्डर डाल दिया है, और बुक के भी जितने मैक्सिमम क्वेश्चन हो सकते थे कर लिए हैं। तो इस चैप्टर को तो करिएगा नंबर वन पे। इसके बाद जैसे ही ये चैप्टर खत्म हो जाए आपका, नंबर टू पे आप कर लीजिए मार्जिनल। और नो डाउट जो मार्जिनल एंड एब्जॉर्प्शन है, और मैं आपको बताऊं ये चैप्टर अभी देखो आज तीस तारीख है, कल इकतीस है, एक दो तीन, कुछ तो इनकम टैक्स वाले बच्चे भी हैं, तो उनके हिसाब से अगर मैं देखूं तो ये चैप्टर आपका पूरा डे ले जाएगा, आराम से पूरा डे लेके जाएगा ये चैप्टर। तो ये चैप्टर पूरे डे में ले जाएगा और ये हाफ डे लेगा, वन बाई टू अभी, क्योंकि इसी को फोकस रहेगा। तो ये तो दो चैप्टर हो गए सर। इसके बाद मार्जिनल मार्जिनल एब्जॉर्प्शन में एक ही स्टेटमेंट होता है जिसके अंदर आपको रेक्टिफाई करना होता है, पीवीआर के अंदर यही है। अब आ जाते हैं सर, एक डिसीजन मेकिंग रह गया पांचवा, डिसीजन मेकिंग। अब इसके बाद जो आपको ट्राई करना है दैट इज बजटरी। आपको ट्राई क्या करना है, इसमें से कौन से क्वेश्चंस आएंगे आपके, या तो आपका आएगा फ्लेक्सिबल बजट या फिर आएगा आपका प्रोडक्शन बजट।
या तो फ्लेक्सिबल बजट करिए जो फोकस रखिएगा, या फिर प्रोडक्शन बजट। पेपर में बिल्कुल भी हेक्टिक नहीं होना कि बहुत मुश्किल आएगा, सबसे छोटा सिलेबस और सबसे इजी पेपर आपका इसका आता है, बस आपने प्रैक्टिस करना है। तो तीन चैप्टर में क्या टॉपिक इंपॉर्टेंट है वो बता दिया। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, इसमें एक क्वेश्चन आपका रहेगा सर मटेरियल वेरिएंस और एक रहेगा लेबर वेरिएंस। बाकी के चीजें दे रखी है उनको थोड़ा सा आप इग्नोर करके चलें, जैसे कि ओवरहेड वेरिएंस या सेल्स वेरिएंस या कंट्रोल रेशियो डाला हुआ है ऑलरेडी, लेकिन इसके आप थ्योरी पढ़ ले तो ज्यादा बेटर है, आपको ऑप्शन में मिलेगा ये। सर मटेरियल वेरिएंस और लेबर वेरिएंस में भी कौन-कौन से करना है, देखो सब करना है। एक तो सिंपल है, एक नॉर्मल और एबनॉर्मल लॉस वाला, ये इसके अंदर आइडियल टाइम वाला क्वेश्चन बड़ा सिंपल आता है, लेकिन मैं तो टफ वाला बता रहा हूं कि आपने ये करना है, टफ वाला बता रहा हूं ये करना है। सर प्रैक्सिव बहुत डाउट है पर क्वेश्चन में, कोई बात नहीं, मैं जैसे एफएम में भी आप थे तो एफएम के लिए भी मैंने एक अलग से डाउट नंबर दिया था, मैं आपका इसके लिए भी एक डाउट नंबर अलग से शेयर कर लूंगा मैं, जिसके अंदर फटाफट आपके डाउट निपटा देंगे। कैश बजट तुषार क्वेश्चन मैंने ऑल दो कराया है, मैं वो बोल रहा हूं जो एग्जाम में आपके आने के चांसेस बनते हैं। कैश बजट I know मैंने कराया हुआ है आपके, लेकिन आने के चांसेस उसको आप थोड़ा लेस इंपॉर्टेंस दोगे, ये ज्यादा इंपॉर्टेंस देके चलोगे आप। कैश बजट बहुत रेयर पूछा जाता है, ये फ्लेक्सिबल बजट सबसे ज्यादा पूछा जाता है, और पेपर टफ बना तो प्रोडक्शन बजट पूछा जाएगा। देखो इसका टेन ईयर मेरे पास नहीं है पीडीएफ, मैंने इनकम टैक्स में बोला था हो जाएगा तो वो हो गया, इसका नहीं है, होता तो जरूर कर देता। आप ग्रुप में किसी बच्चे से इमेज मांग सकते हैं, बहुत मोटी भी नहीं है, पतली सी बुक है ये, मतलब कि वो कोई भी पीडीएफ कर दे तो वो है, नहीं तो नियर बाय शॉप पे जाके आप तीन दिन है काम आ जाएगा, मेरे ख्याल सौ रुपये का मिलेगा, आप मैनेजमेंट अकाउंट का ले सकते हैं। सर डिसीजन मेकिंग लेक्चर बिल्कुल अब आ रहे हैं, आ रहे हैं, आगे आ रहे हैं, आ रहे हैं, ठीक है। यानी सर अगर मैं बात करूं तो हमारे टोटल पांच चैप्टर हैं। रेलेवेंट कॉस्टिंग को मैं इंपॉर्टेंट नहीं दे रहा, सिंपल सा है। दो चैप्टर की बात हो चुकी है कौन कौन सा करना है, तीसरा भी हो गया, चौथा भी हो गया, लास्ट चैप्टर हमारा कौन सा बचता है sir? Decision making. Sir last chapter हमारा है डिसीजन मेकिंग।
इसका क्वेश्चन ना हमेशा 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 बिल्कुल अटपटा सा क्वेश्चन बनता है। मैं इस चैप्टर को बोलता हूँ लास्ट में ही करके जाना। इसमें या तो आपको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट वाला हो सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला क्वेश्चन हो सकता है जो ज्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। और दूसरा मिक्स वाला बन सकता है आपका, प्रोडक्ट मिक्स, प्रोडक्ट मिक्स वाला बन सकता है। तो इसका मैं कोशिश करूँगा कि कुछ क्लासेस ले लूँ और इसका लिए मैं क्लियर कर दूँ, आपको क्लियरिटी दे दूँ। कल तो नहीं लूँगा क्लास क्योंकि आप बाकी चैप्टर करो, जितने करा रखे हैं वो तो आपने पहले क्लियर होना चाहिए कि मैं, मैं क्योंकि उससे आगे बढ़ूँगा, ठीक है ना। जितना वीडियो में है वो पूरा क्लियर होना चाहिए, मैं उससे आगे बढ़ूँगा। स्टैंडर्ड कर लो, ये सारा का सारा कर लेना है आपने। तुषार का कहना है सर आप वन शॉट वीडियो देखो, वन शॉट इसके अंदर बनने नहीं, देखो अगर कहते हो कि सर मार्जिनल में स्टार लगा दो, स्टार लगाने वाला है नहीं, एक भी क्वेश्चन छोड़ूँगा वो एग्जाम में आ सकता है। स्टैंडर्ड में भी स्टार नहीं लगाने वाला है, बजटरी में भी स्टार नहीं लगाने वाला है। ये क्वेश्चन ही इतने कम कम है जिसमें नहीं लग सकता। हाँ, जो पास्ट ईयर में जिससे पेपर लगभग लगभग पिछली बार का paper as it is question बन के आया था, उसका पीडीएफ जरूर पीडीएफ में डलवा दूँगा मैं आपके, क्योंकि उसके जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं या उस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आने के चांसेस है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जैसे कि हमने एफएम में लिया था, उस टाइप के क्वेश्चंस मैं डलवा दूँगा जिससे कि आपकी प्रैक्टिस हो जाए और प्रैक्टिस होने के बाद इजीली आप कर पाओ। मैं वो डलवा दूँगा। सर प्रैक्टिकल शिवदास में करें बहुत रहेगा कि बुक लेनी नहीं, शिवदास कर लें बहुत इनफ है। और मेरी वीडियो और शिवदास, मैंने पूरा बुक कवर करवाया है, कुछ शिवदास भी कवर करवाया है, तो बुक और शिवदास दोनों को कर लें, इनफ टू इनफ रहने वाला है, टेंशन की कोई बात नहीं है। सर वीडियो में chart question PVR not there in recorded video, recorded video में PVR chapter is not for chart video for the chart question in PVR given है, आपका गिवन है, तो आप देखेंगे चार्ट वाले क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे। नहीं मिलेगा, अगर आपको नहीं मिला है तो एक बार मुझे पर्सनली कंप्लेंट वाले नंबर पे डाल दो। एमए का तो मैं कल नंबर दूँगा तो मिल जाएगा, डेफिनेटली गिवन है, मैंने खुद करवाया हुआ है क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चंस करवाए हुए हैं, मिल जाएँगे मेरे हिसाब से। मैं एक बार देख ही लूँ, आप कह रहे हैं नहीं है, मैं दिखा देता हूँ आपको, शायद मैंने तो करवाया है चार्ट वाला।
फाइनेंशियल मैनेजमेंट मुझे जहाँ तक याद है मैंने करवा रखा है, ठीक है। देखिए, हाँ, अब मैं एक बार मुझे सारा चेक करना होगा। किसी बच्चे ने, अगर जितने बच्चे सभी ने देखा होगा, किसी बच्चे को चार्ट वाली क्लास मिली या नहीं मिली एक बार बताना। नेहा, तुषार, प्रिया, आ, जसप्रीत, जितने भी स्टूडेंट है, किसी ने देखो क्वेश्चन किया होगा, डेफिनेटली चैप्टर किया है, किसी को ब्रेक इवन चार्ट से रिलेटेड वीडियो मिला या नहीं मिला? नहीं तो फिर मुझे अलग से देना पड़ेगा। नहीं मिला, नहीं मिला, ठीक है। आपको आज रात को ही मैं डाल देता हूँ उसमें ढूंढ के, आज रात नहीं तो कल सुबह मैं सिस्टम पे बैठ के स्पेशली चार्ट वाली वीडियो डल जाएगा, छोटा सा कॉन्सेप्ट हो जाएगा। बट टेन ईयर में अपलोड, भूमिका टेन ईयर के भी क्वेश्चंस करवाए हुए हैं। आ, नेहा कह रही है सर टेन ईयर वाले फोल्डर में है, तो एक बार आप देखिएगा टेन ईयर वाले फोल्डर में, नहीं तो मैं देख लूंगा, ठीक है। अब टेन ईयर का फोल्डर जो है, जैसे अगर मैं देखूं, ये थोड़ा सा पता नहीं क्या एडमिन पैनल आ गया है। देख, टेन ईयर कहाँ है सर? और एक चीज और, ये जो रेगुलर पेपर सॉल्यूशन है ना, ये वाला।
ये तो दूसरा सॉल्यूशन है। एक पेपर सॉल्यूशन आप ना जब टेन ईयर कर रहे होंगे ना तो 2021 का पेपर बिल्कुल भी कंसिडर मत करिएगा, वैसा पेपर नहीं आएगा। 21 का, 22 का देख सकते हैं और उससे पहले का देख सकते हैं। 20 और 21 मत देखिएगा क्योंकि उस टाइम पे ओपन बुक हुआ था तो उसका हम नहीं देख सकते। कुछ बच्चे आ, देख के परेशान हो जाते हैं कि सर ये सर ये था और ये कैसे होगा। देखिए आ, बच्चे ने कहा कि सर बजटरी कंट्रोल, तो ये टेन ईयर में जाएंगे। आप देखिए बजटरी कंट्रोल के काफी क्वेश्चन किए हैं। आ, अगर देखें हम मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, ये देखिए आपका ये फ्लेक्सिबल बजट है, नहीं प्रोडक्शन बजट है। एक स्टूडेंट ये भी कह रहा था कि प्रोडक्शन बजट नहीं हुआ, यहाँ से ढूंढ सकते हैं। फ्लेक्सिबल बजट मैंने करवाया, मुझे अच्छे से याद है। और ये जब मेरे पास स्मार्ट बोर्ड नहीं था और तब मैंने कहा, ये देखिए फ्लेक्सिबल बजट, ये फिक्स सेल्स दे रखा है, ट्रेवलिंग एक्सपेंस। तो फ्लेक्सिबल बजट नहीं आ रहा ना जिन बच्चों को, तो मैं बता दूं कैसे करना है आपको। पहले नॉर्मल क्लास आप देखिए, नॉर्मल क्लास को आप पहले पूरा देखिए। जैसे ही नॉर्मल क्लास आप देख लेंगे उसके बाद आपको फ्लेक्सिबल बजट टेन ईयर का समझ में आएगा। नॉर्मल क्लास थोड़ा सा टाइम दीजिए, फ्लेक्सिबल बजट मुश्किल नहीं है, सबसे आसान बजटरी कंट्रोल में कोई चैप्टर है तो फ्लेक्सिबल बजट। बस हम फिक्स, सेमी वेरिएबल और वेरिएबल ले लेते हैं, या वेरिएबल, सेमी वेरिएबल और ये ले लेते हैं। एक बार देखेंगे तो समझ में आएगा, बाकी डाउट आएगा तो मैं बताऊंगा ही। सर चार्ट का क्वेश्चन फोर्टीन, थर्टीन और ट्वेल्व है, रिलेटेड है, तो आप देख सकते हैं नेहा ने बताया है फोर्टीन, थर्टीन, और मैं भी एक बार चेक कर लूंगा। फॉर्मूला देखो मैं आपको क्या-क्या दूंगा। आप जैसे बच्चों अभी अब डिमांड कर रहे हैं, एक आप जैसे कह रहे हो सर फॉर्मूला वाली चार्ट, तो मैं तो सबसे पहले कहूंगा पीवीआर में कोई फॉर्मूला है ही नहीं, वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट पे बिल्डअप होते हैं, फिर भी मैं एक फॉर्मूला वाला चार्ट दे दूंगा, ठीक है ना, फॉर्मूला चार्ट। नंबर दो, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा मैं जो कि एक्सपेक्टेड है।
और नंबर तीन मैं डिसीजन मेकिंग के जो डाउट है, आप सभी को डाउट वाले नंबर जो है वो मैं क्लियर कर दूंगा। अभी आप फिलहाल के लिए, फिलहाल के लिए जैसे आज कोई डाउट आता है तो आपको दो नंबर की बने, ठीक है, एक नंबर पे डाउट सॉल्व कर रहे हो। दूसरा जो एफएम के लिए मैंने डाउट दिया था ना, आज अगर आपका कोई डाउट होता है या मैं कल एक नया ही नंबर दे दूंगा, नए नंबर से बेनिफिट ये होता है कि मुझे पता होता है कि मैनेजमेंट का डाउट है और मैनेजमेंट का ही सॉल्व करना है। तो हमने दो तीन नंबर इसीलिए क्या करा है कि हर पेपर से पहले हम एक नया नंबर दे देते हैं ताकि ज़्यादा बच्चों के पास ना हो, क्योंकि ऐसा भी होता है कुछ फ्रेंड में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, वो पूछ रहा है, ये पूछ रहा है दूसरे सब्जेक्ट के, तो उसमें ना काफ़ी दिक्कत होती है। आपने देखा होगा एफएम में मैंने कोशिश किया था कि सुबह जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए। इंपॉर्टेंट थ्योरी, थ्योरी का भी बिल्कुल डेफिनेटली मैं थ्योरी का भी डाल दूंगा। सर डिसीजन मेकिंग करवाना, डिसीजन मेकिंग आप फोल्डर से देख लो, और टेन ईयर के कुछ क्वेश्चंस हैं वो मैं बोर्ड पे करा दूंगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। टाइम कितने टाइम में कितना चैप्टर, देखो अब टाइम पूछ रहे हैं, एक स्टूडेंट कहते हैं सर टाइम बता दो तो बेटर है। पीवीआर मैंने कहा पूरा दिन, ये आधा दिन ले जाएगा। बजटरी कंट्रोल एक दिन पूरा ले जाएगा, आपके ढाई दिन हो गए। बाकी स्टैंडर्ड में आपका एक दिन लग जाएगा। मैं इसको पहले पूरा टाइम बता दूं जो प्रॉपर एकदम रिलैक्स होके करोगे। डिसीजन मेकिंग मान लो आधा दिन ले जाएगा, ठीक है ना। तो अगर हम टाइम देखें तो कितना लगेगा, फिर रिवीजन भी तो करना है हमने। तो टाइम देखें तो हमारा सर डेढ़ दिन चले गए, डेढ़ के बाद ढाई दिन, ढाई के बाद एक साढ़े तीन दिन, चार दिन। तो आज से देखो, अगर आज का तारीख है, अगर आज पीवीआर करने बैठो तो बड़े आराम से आप बारह से एक बजे तक पीवीआर निपटा सकते हो, या अर्ली मॉर्निंग दस बजे तक कर सकते हो। पहले पीवीआर चैप्टर करना है आपने। अगर आपका फॉर्मूला बेसिक बहुत स्ट्रांग है तो। अब एक बच्चा ऐसा है जो बोलता है सर मुझे फॉर्मूले वॉर्मूले समझ में नहीं आते, मैथमेटिकल चीजें समझ में नहीं आते, तो वो पहले बजटरी कंट्रोल करे, फिर एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग करे, ठीक है ना। सारी चीजें आपको इस तरीके से लेके चलना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बता दिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने जो जो मैंने बोला है मैं वो चीजें आपका अपलोड कर दूंगा। तो आज है तीस, इकतीस, एक, दो, तीन। तो हालांकि आपके पास इकतीस, एक, दो, तीन, तीन तारीख को तो पेपर ही है, एक और दो और इकतीस, तीन दिन बचते हैं। तो आपको थोड़ा सा मेहनत करके टाइम अपने अकॉर्डिंग क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा। और एक ये बहुत बड़ी दिक्कत है कि कुछ बच्चों के जिनका ईआर आया हुआ था उन्होंने तो उस हिसाब से प्रैक्टिस या तैयारी की होगी, वो तो उसके अकॉर्डिंग लेके चलें। अभी तो प्रायोरिटी उनके लिए इनकम टैक्स है, तो उनके पास तो आ, सिर्फ एक तारीख को आधा दिन बचेगा और फिर दो तारीख बचेगा, तीन को पेपर ही देंगे, डेढ़ दिन। तो वो उसके हिसाब से पहले से ही नोट बना के चले रिवीजन करने के लिए। बाकी पूरा पेपर टेन ईयर में से, और एक मैं नोट पीडीएफ डालूंगा मैं, जिसके अंदर क्वेश्चंस होंगे दस दस आठ आठ क्वेश्चन हर चैप्टर से, वो जरूर करके जाना है आपको।
स्टैंडर्ड का क्लास जो है पहले से ही अपलोडेड है, उसमें मैंने काफी क्वेश्चंस कराए हुए हैं, फिर भी डाउट आता है भूमिका तो आप पूछ सकते हो। 2022 का क्वेश्चन पेपर सेंड कर देना सर। आपका 2022 अगर आपने 10 ईयर लिया हो तो उस 2022 का क्वेश्चन पेपर विद सॉल्यूशन होगा। अगर 10 ईयर नहीं लिया तो मैं आपको सिर्फ पेपर देखना है, तो मैं कल आपको वो इमेज सेंड कर दूंगा कल, ठीक है। प्रॉपर स्टडी प्लान देखो, चैप्टर बड़े कम हैं, हमने पढ़ना कैसे है, सिंपल सी बात है। सबसे पहले पीवीआर खत्म किया, पीवीआर खत्म कहाँ से किया, आ, पहले हमने पूरा कॉन्सेप्ट कवर किया वीडियो से। और वीडियो कैसे देखना है आपको, आ, इस पीवीआर वाले में ना हर क्वेश्चंस में नए कॉन्सेप्ट है, तो मैं ये नहीं कहूंगा कि ये छोड़ दो। हाँ, मैं और भी चैप्टर में कह सकता हूँ छोड़ दो, बजटरी में एक क्वेश्चन कर लिया छोड़ दो, अगला हो जाएगा। पीवीआर में मत छोड़ना, पीवीआर कर लिया फटाफट से, पीवीआर के बाद फिर 10 ईयर के क्वेश्चन लगा लिए, जो नहीं आए वीडियो में से देख लिए। इसके बाद आप कर लो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, जो आपका मार्जिनल एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, वो बहुत जल्दी हो जाएगा। उसके बाद इस क्वेश्चन को करने के बाद फिर बजटरी पे चले जाओ, बजटरी करो, बजटरी के अंदर आप टॉपिक डिसाइड कर लो, पहले मैं फ्लेक्सिबल के सारे क्वेश्चन करूंगा, फिर मैं आऊंगा तो प्रोडक्शन के करूंगा, फिर मैं कैश बजट के करूंगा, ऐसे टॉपिक डिसाइड करके करना। इसके बाद स्टैंडर्ड में पहले मैं मटेरियल के करूंगा वेरिएंस, फिर मैं लेबर के करूंगा, तो इस हिसाब से आपने करना है सारा। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग तुषार डाला हुआ है वैसे तो, लेकिन फिर भी मैं कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट डालूंगा इसका। जैसे कि स्टैंडर्ड कॉस्टिंग मैं बताऊं आपको स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के बारे में, तो ये देखिए स्टैंडर्ड कॉस्टिंग आपके डले हुए हैं। अगर हम स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के बारे में बात करें, ये न्यू रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा बताया था, इसे चलिए हटवा देंगे। आपका स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में डिसीजन मेकिंग स्टैंडर्ड कॉस्ट, देखिए कितनी क्लासेस डली हुई हैं, 4 क्लासेस हैं और ये बड़ी बड़ी क्लासेस हैं, तो जिसके अंदर पूरा पूरा डिस्कशन है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में मेन फॉर्मूले का कमाल है और डेटा बनाने का कमाल है, बस डेटा बना लिया, फॉर्मूला कर लिया वो। अभी जितने भी चैप्टर करें आप ये मत सोचिएगा इसका मतलब ऐसा क्यों करते हैं। काफी बच्चे लास्ट टाइम पे पूछते हैं ना कि मैंने बताया कि भैया स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के अंदर मिक्स लेबर वेरिएंस के अंदर हम रिवाइज स्टैंडर्ड ले लेते हैं, तो रिवाइज स्टैंडर्ड होता क्या है, उन चीज़ों में नहीं फंसना। अभी अभी आपका एक ही प्रायोरिटी होगा कि भैया क्वेश्चन करना है, पेपर में लिख के आना है, बात खत्म। कौन से यूनिट कितने मार्क्स का आएगा, देखो 5 ही चैप्टर है, पांचों यूनिट अगर देख लें हम कौन से यूनिट कितने मार्क्स का, डिसीजन मेकिंग आपका 15 का आएगा, ठीक है, मैं बताता जाता हूँ। बजटरी कंट्रोल 10 से 15 का आ सकता है, थ्योरी का भी पोर्शन दे देते हैं। सर स्टैंडर्ड कॉस्टिंग भी आपका 10 से 15 का आता है। ठीक है, 5 नंबर की थ्योरी हर किसी के साथ मान के चलिए। पीवीआर तो सर 15 का ही आता है और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग भी 10 से 15 का आता है। अगर आपने 10 ईयर लिया हो तो आप अच्छे से एनालिसिस करिए, पहले 3 साल के पेपर देखिए, उसमें 2020 और 21 को आप मानेंगे नहीं, 2020 और 2021 के पेपर को आप कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि ये पेपर जो था ये ओबीई बना था, ओबीई कोविड के ड्यूरेशन का ये पेपर बना हुआ है, जो कि काफ़ी लेवल टफ है और उसमें इन सभी चैप्टर में से क्वेश्चन दिखेंगे नहीं और बोलोगे सर ने कराया था, तो इग्नोर करके चलना है उसको। उससे पहले के पेपर देखिए और आपके पेपर देखने हैं आपने। और सर यहाँ लाइव क्लास जो हुई है अभी तक शो नहीं हो रहा, सिर्फ एक क्लास है। लाइव क्लासेस उसको अपलोड कर दिया था हमने फोल्डर में लेकर, लाइव में गए ही नहीं। तनिष्का सभी के सभी आप रिकॉर्डिंग में से देखिए, कंटेंट में जाके, लाइव में से कोई भी कुछ ना देखे, ठीक है।